आप भाइयो आज का जो वीडियो है यह टेक्टर गे उपपर LED लाइट का है दोस्तों पूरी बताऊंगा कि कैसे कैसे मैं ने LED लाइट लगा रखी है और प्राइज क्या है इनका अगर नमस्कार किसान भायों राम राम दोस्तों आज का जो हम लोग video बढैंगे यह बनाएंगे दस्तों पर एलीडी लाइट कैसे प्राइज की जाती है और दोस्तों एलीडी लाइट का प्राइज भी विदाऊंगा पूरी स्पैसिटे कैशन की बहें कैसे कैसे मैंने कैसे फिट कर रखी है दोस्तो एक तो यह फ्रंट पर बार लाइट है यह फिट कर रखी है और दो लाइट है दोस्तो जो एलेडी है यह फाइबर कनोपी में है और भाईयो एक एलेडी लाइट जो है हमने ट्रेक्टर के पिछे फिट कर रखी है तो भाईयो ए जैसे हमारी यह बाड़ी लाइट होती है कि यहां पर हुक बग्यारा का सिस्टम पूरा नहीं नज़ता है अपना इंपलीमेंट का तो दोस्तों मैंने अपने हिसाब से यहां फिट कर रखा है अब दोस्तों ट्रैक्टर पे लेडी लगाने के दो तीन कारण है में तो एक तो पहला कारण तो यह है modification देखने में सुन्दर लगता है दूसरी बात दोस्तों इसका चांदना जो है जो रोशनी है बहुत ही bright बढ़िया होती है अपने आम जो टेक्टर की normal light हैं उनके मुकाबले और तीसरा कारण है दोस्तों कि यह current बहुत ज़्यादा कम लेती है जैसे कि मैं आपको बता दूँ कि अगर मान लीजिए खेत में कोई काम चल रही है चल रहा है रात को भूस दूलाईए दोस्तों बहुत सारे काम हमें रात को करने पड़ते हैं तो बंद टेक्टर में दोस्त दोस्तों चाहे यह front वाली जो बार लाइट है बहुत चानना है इसका यह सारी LED लाइट है जितने भी हमारी है चार की चार LED लाइटें दोस्तों लगी हुई है पूरी रात भी मैंने इनको जला के छोड़ दिया और टेक्टर बड़े अराम से सुबह स्टार्ट हो गया तो दोस्तों करंट भी नहीं जादा लेती है वैसे तो दोस्तों यह rough and tough होती है कोई खराब भी नहीं आती जल्दी लेकिन रिपेर वल नहीं है यहां पर मैं आपको बता दूं रिपेर नहीं होती है तो भाईयों मैं खेत की जुताई कर रहा हूं जैसे एक view रात का भी साथ में बना के डाल दूंगा कि कितनी रौशनी है तो दोस्तों यह वाली जो फ्रंट लाइट है पहले इसके बारे में बात कर लेते हैं जो रेट है दोस्तों इसका बारा सो से चौदा सो रुपे है और भाईयों यह जो दो बराबर की LED है मैं बंद करके देखता हूं शायद आपक तो दोस्तों यह जो बराबर वाली दो लाइटे हैं इनका फोकस में चानना पड़ता है बैटरी की तरह दूर तक और दोस्तों यह जो बीच में LED बार लगी हुई है इसका जो रोशनी है वो फैल के पड़ती है तो दोस्तों आम लाइटों की अगर मान लो बड़ी लाइट अच्छे वाली है जो इसके दो पैनल हैं यह वाले यह थोड़े अलग हैं देखो आपको चमक रहे होंगे यह फोकस के लिए हैं दूर तक रोशनी के लिए और इस पूरी बार लाइट का दोस्तों फैला हुआ चानना होता है तो दोस्तों यह वाली जो बार लाइट में नह ज़र नहीं आता है इससे तो भाईयों कर लेती हैं जो कर लेते हैं बात जो फाइबर हुड पे लगें दोस्तों यह 500 रुपे का पेर है दो दो भी लगा सकते हैं पहले दो लगी हुई थी अब एक एक मेने उतार दिलाइट है तो भाईयों इनका जो फाइदा है काफी आँगा कि कैसा नजर आता है इतनी का लेडी लगने पे ट्रेक्टर के उपर से तो भाईयों यह 500 रुपे का जोड़ा मिलता है और इनका जो है का में फैला हुआ चान ना होता है कोई की सामने वाले की आंखों में लगता और पूरे का पूरा ट्रेक्टर कहा में पूरा लाइडी है यह बिल्कुल सीट के पिछे लगा रखे से पूरा इंप्लीमेंट और पूरा पिछे तक नजर आता है यह इतनी कवड़ी लाइट है दोस्तों दोस्तों आगे का वीडियो में अधेरा होने पर जब मैं ट्रेक्टर चलाओंगा तब शूट करूँगा तो भाई पूरा दोस्तों दूर तक जैसे कि वो आगे नीला नीला दिख रहा है लाइट में तो वो फोकस वाली लाइट है अपना काम कर रही है तो दोस्तों हर चीज बिल्कुल ब्राइट दिख रही है आम लाइटों से बहुत भी बढ़िया पूरा एक दम दिंसा हो रहा मतलब बह अभी नहीं कर सकती है और देखो दोस्तों इनका चानना बहुत ही कम है खैलावटदार चानना पूरा टेक्टर नजिर आ रहा है और बैक लाइट दिखा दूं दोस्तों आपको यह साड़े पांसो रुपे ही मिल जाती है तो पांसो साड़े पांसो रुपे की अब मैं एक पूरा ट्रेक्टर आपको चला के दिखा हुए तो देखो दोस्तों मीच्छे इसा भी हुआ रहा है पूरा ट्रेक्टर मतलब चानना यहां से आके आके हैं पीछे कोई चानना नहीं है ऐसे पीडियो के अगर कोई पेड की आती है तो पूरा सांप नजर आरी है लिए वीडियो था कि सेक्टर पे लेडी लाइट कैसे लगाएं तो जैसे मैंने लगा रखी हैं मैंने आपको वीडियो बना के डाल दिया वीडियो कैसा दगा कमेंट में जबूर बतारा और दोस्तों आप लोग आके कैसे वीडियो देखना पसंद करोगे ट्रेक्टर की परफॉर्मेंस के या दोस्तों मौडिफिकेशन ट्रेक्टरों की दोस्तों कमेंट में बता दिया अगरों कोई दिक्कत वाली बात नहीं है हम हर तरह का वीडियो बनाएंगे आपके लिए तो भाईयों आम लाइटों के पुपाबले बहुत ही बढ़िया चानना होता है लीडि लाइट का और खर्चा भी दोस्तों कम होता है देखो दोस्तों कितना बढ़िया ब्राइट चानना है आगे भी और पीछे भी खर्चा बहुत बढ़िया दिखता रहा है अभाईव वीडियो कहना दगा कमेंट को घ्रका दियो धन्यवाद